आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, जो ये Advisory आई है RULE 59(6 को लेकर, इसमें थोड़ी सी कमी है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा इसमें क्या कमी है, मैं आपको बताता हूँ। ये जो Advisory आई है RULE 59(6 की, ये कहती है कि भाई नोटिफिकेशन आई थी 1 जनवरी 2021 को। तो जब कोई नोटिफिकेशन 1 जनवरी 2021 को आ गई जिसमें RULE 59(6 को इम्प्लीमेंट कर दिया गया, तो अब यहाँ पर ये कह रहे हैं कि पोर्टल के ऊपर ये Advisory जो एप्लीकेबल होगी वो 1 सितंबर 2021 से होगी। अब यहाँ पर मेरा क्वेश्चन पहला ये है कि भाई जब नोटिफिकेशन आ गई, RULES में वो इनकॉर्पोरेट हो गया, तो उसके लिए तो मेरे हिसाब से ये बात बनती है कि भाई ये वाला लॉ एप्लीकेबल है 1 जनवरी 2021 से ही। अब आप कह रहे हो कि ये 1 सितंबर 2021 से है, तो सबसे बड़ी कंफ्यूजन ये है कि सर इसे हम 1 जनवरी से माने एप्लीकेबल या 1 सितंबर से माने। तो मेरा मानना ऐसा है कि भाई ये जो Advisory एप्लीकेबल है ये 1 जनवरी से है, लेकिन पोर्टल जो है उस पर जो एक्शन लेगा वो 1 सितंबर 2021 से लेगा। लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि भैया ये वाली जो एप्लीकेबिलिटी है वो 1 सितंबर 2021 से है, नहीं तो ऐसा बहुत गलत हो जाएगा कि भाई RULES आपने नोटिफिकेशन से ला दिए और उसे एप्लीकेबल करने के लिए आप कोई Advisory जारी करें, ये तो एक मिस रिप्रेजेंटेशन हो जाएगी जिससे कि हम लोगों को काम करने में बड़ी तकलीफ होगी। ऐसा है या नहीं है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि जब ये वाले RULES 1 जनवरी 2021 से अप्लाई हो गए तो एज ए प्रोफेशनल मैंने तो ये मान लिया कि 1 जनवरी 2021 से ये अप्लाई हो गए, लेकिन जब ये Advisory आई और इन्होंने ये बोला कि 1 सितंबर से है, तो मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि पोर्टल इस पर एक्शन 1 सितंबर से लेगा। अब ये Advisory आई है इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट क्यों आई है? अगर आप RULE 59(6 को देखोगे, RULE 59(6 के अंदर 3 क्लोजेज हैं, clause A, clause B, clause C. लेकिन ये जो Advisory है इस Advisory के अंदर सिर्फ 2 ही RULE की बात होती है, क्लोज ए और क्लोज बी की। तो आप मुझे बताओ क्या ये इनकम्प्लीट नहीं है? मेरे हिसाब से तो इनकम्प्लीट है, क्योंकि यहाँ पर ए और बी को कवर किया गया, सी को कवर नहीं किया गया। क्या सी के लिए ये दोबारा कुछ लेकर आएंगे कि भाई सी क्लोज को बाद से अप्लाई करेंगे? पहले हम इन तीनों क्लोजों को पढ़ लेते हैं, ये तीनों क्लोजों कहती क्या है। क्लोज बिल्कुल सिंपल है कि अगर आप मंथली डीलर हो और अगर आपने अपनी GSTR 3B फाइल नहीं करी तो इस बात को आप समझ लेना कि अगर आप पिछले 2 महीनों की GSTR 3B फाइल नहीं करते हो तो हम आपको GSTR 1 और IFF फाइल करने नहीं देंगे। ये RULES में लिखा हुआ है, अब पोर्टल भी इसे अप्लाई कर देगा। और अगर आप GSTR 3B क्वार्टरली फाइल कर रहे हो तो क्वार्टरली के केस में अगर आपने एक क्वार्टर की GSTR 3B फाइल नहीं करी तो हम आपको ये फाइल नहीं करने देंगे। अब ये दोनों Advisory जो है ए और बी क्लोज इन्होंने Advisory के रूप में दे दी। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ सी क्लोज का क्या हुआ? भाई सी क्लोज भी तो आपको अप्लाई करनी चाहिए, सी क्लोज आपने अप्लाई क्यों नहीं करी? भैया जो ये सी क्लोज है ये कहती क्या है, इस चीज को समझ लो कि अगर आपके ऊपर RULE 86 बी एप्लीकेबल है। अब आप कहोगे सर ये RULE 86 बी क्या है? मुझे कई बार ये लगता है कि आप लोगों ने पूरा GST सीख लिया, लेकिन अभी अपने यूट्यूब चैनल पर मैंने दो क्वेश्चन आपसे पूछे और मेरे को बड़ा अचंभित हूँ मैं इस बात को लेकर कि इन दो क्वेश्चंस के जवाब जो आपने दिए मैक्सिमम लोगों ने गलत दिए। यहाँ पर 81% लोगों ने गलत दिया और यहाँ पर 71% लोगों ने गलत दिया इसका आंसर। तो इसका मतलब आपको अभी अपनी GST की नॉलेज को सुधारने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पर अपनी GST की नॉलेज को सुधार लो, क्योंकि आपने जो दोनों ही आंसर दिए हैं वो गलत है। RULE 86 बी में लिखा हुआ है कि भाई जो भी टैक्स लायबिलिटी पे करनी है आप आईटीसी यूज कर सकते हो 99% तक, 1% आपको कैश में पे करना पड़ेगा। तो अगर आपने इसका वॉयलेशन करा, कोई थ्री बी फाइल करी और आपने एक भी वॉयलेशन कर दिया एक भी थ्री बी में, तो आपको भी हम GSTR-1 और आईएफएफ फाइल नहीं करने देंगे। लेकिन इसका जिक्र, इसका जिक्र इस वाली कोई भी Advisory में नहीं है। ये गलत है या सही है आप मुझे बताना, मेरे हिसाब से ये इनकम्प्लीट है। तो यहाँ पर हमारे को ये चीज़ देखनी है कि भाई 1 सितंबर से अब हमें करना क्या है कि जो हमारी थ्री बी पेंडिंग्स है हम उन सारी थ्री बी को फाइल कर ले, नहीं तो हमारे को आईएफएफ और GSTR-1 फाइल नहीं करने दिया जाएगा। इसका नुकसान क्या होगा, अगर हम आईएफएफ और GSTR-1 फाइल नहीं करेंगे तो हमारे सामने वाले रिसिपिएंट को आईटीसी नहीं मिलेगा। इसलिए इन्होंने ये वाला RULE बनाया था, लेकिन इसे काफ़ी लोग फॉलो नहीं कर रहे थे, इसलिए इन्होंने Advisory डालकर 1 सितंबर से इसे एप्लीकेबल करने की बात कही है कि हम तुम्हें रोक देंगे। जैसे ही GSTR-1 IFF सबमिट करने जाओगे तो हम चेक कर लेंगे कि पिछले महीने की GSTR-3 भी फाइल हो गई या नहीं, और अगर नहीं हुई तो हम आपको रोक देंगे। तो ये Advisory ये कहती है, लेकिन अभी ये Advisory इनकम्प्लीट है मेरे हिसाब से, क्योंकि इसमें सी क्लोज को नहीं डाला। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। और एक ये दूसरा पॉइंट एप्लीकेबिलिटी का, मेरे हिसाब से ये RULE 1 जनवरी से एप्लीकेबल था, इन्होंने 1 सितंबर से एप्लीकेबल करा। दो बातें मुझे आपको बतानी थी। सर एक नई Advisory और आई है, हाँ सर एक एचएसएन पर Advisory आई है। ये Advisory इन्होंने बहुत लेट निकाली है। क्यों बहुत लेट निकाली है? अगर आपने हमारी मैगजीन पढ़ी हो तो हमने अपनी मैगजीन के अंदर इस Advisory को पहले से ही दे दिया था कि अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप इस तरीके से उस समस्या का समाधान कर लो। और अगर आपने अभी तक हमारी मैगजीन नहीं ली है तो आप हमारी मैगजीन इन नंबर पर बात कर कर ले सकते हैं, जो भी आप हमारी मैगजीन लेना चाहें। सर सितंबर की मैगजीन में क्या-क्या कंटेंट डाले, भाई मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि सितंबर की मैगजीन में क्या-क्या कंटेंट डाले। हालांकि सितंबर की मैगजीन हमारी लगभग 70% तैयार हो चुकी है और उसमें हमने अब की बार बढ़िया बढ़िया कंटेंट दिया है। क्या बढ़िया बढ़िया कंटेंट दिया? दो तो हमने केस लॉ दिए आईटीसी से रिलेटेड, उसके अलावा हमने क्या करा, इनकम टैक्स में क्या-क्या चीज़ें करनी है, क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी वो बताना है।
ये जो Advisory आई है उसे भी हमने आपको डिटेल में बताया है। तो अगर आपने अभी तक मैगजीन नहीं ली है तो ले ले। सर ये जो आप अभी हमें RULE 59 (6) बता रहे थे, ये कहाँ से पढ़कर बता रहे हैं? भैया ये ना हमने अपनी GST रिटर्न्स की किताब है जो हमारी बहुत जल्द लॉन्च होने वाली है, बहुत जल्द उसकी प्रिंटिंग कॉपी आपको मिल जाएगी। तो अगर आप भी इसकी प्रिंटिंग कॉपी लेना चाहते हैं तो ये प्रिंटिंग कॉपी आपको कैसे मिलेगी, कितने रुपए की मिलेगी, कब से बुकिंग चालू है, ये सारे सवालों के जवाब आपको इस नंबर पर मिल जाएंगे। सर अभी से बुकिंग चालू कर दो, अभी से हमने इसकी बुकिंग चालू नहीं करी है, इसकी बुकिंग कुछ ही दिनों में चालू हो जाएगी। तो जैसे इसकी बुकिंग चालू हो जाए तो आप इसकी कॉपी बुक करा सकते हो। और हाँ, इस चीज़ को समझ लीजिएगा कि अगर आपको अपनी नॉलेज बढ़ानी है तो बढ़ाते रहिए, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हम अपने चैनल पे अभी हमने दो तीन क्वेश्चंस पूछे हैं और हम सोच रहे हैं इस एक्टिविटी को कंटिन्यू रखें जिससे आपकी भी नॉलेज बढ़ती रहे। आप बताएं कि क्या इस तरह के क्वेश्चंस हम कंटिन्यू रख सकते हैं या नहीं। और अगर किसी को हमारी Pen Drive क्लास लेनी है, ठीक है, या गूगल ड्राइव क्लासेस लेनी है तो वो परचेज कर सकता है इन नंबर्स पर बात करके जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। उसमें हम पूरा अपडेटेड कोर्स आपको देते हैं। और ये जो सवालों के जवाब आपने गलत दिए हैं, आप गलत नहीं करेंगे अगर आपने वो Pen Drive classes ली है। अगर किसी की Pen Drive classes एक्सपायर हो गई है तो उसे रिन्यू करा ले, क्योंकि अभी हमने GSTR 9 9C financial year 2021 का न्यू लेक्चर अपने सारे मेंबर्स को प्रोवाइड कराए। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। और ये जो दोनों ही Advisory है हम अपने सितंबर के एडिशन में आपको देने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.